लालची मतन वाला बिहार में मुन्ना और कन्ना नाम के दो मतन के व्यापारी रहते थे कन्ना बहुत लालची था लेकिन उसका मतन सॉल खुब चलता था लोग उसके दुकान पर ही भीड लगाते थे बिचारा मुन्ना उसकी दुकान हमेशा खाली रहता था एक दिन कन्ना के दुकान पर खुब भीड जमा हुई देखकर एक को रोक कर मुन्ना अरे भई क्या हुआ उसकी दुकान पर इतनी भीड क्यों लगी है कहीं उस कमीने ने कोई न्यू येर का ओफर रखा है क्या उसने कहा होगा कि एक किलो मांस लो तो पाया फ्री या दो किलो मांस लो तो भेजा फ्री ऐसा कोई स्कीम रखाऊगा उसने आप लोग बकरे की तरह उसी के पीछे भागते हो यूँ कोस रहा था ए मुन्ना तू तो जानता ही है कि वो कन्ना हर रोज नए नए वेरेटी वेरेटी आफर्स रखता है जानते हो आज का स्कीम क्या है एक हजार केजी का एक बकरा लाया है वो मुझसे भी लंबा है वैसे इतना बड़ा बकरा हमने कभी नहीं देखा सुना है कि वैसा मटन खाएं तो खुब ताकतवर बनेंगे इसलिए लोग वहां भाग रहे हैं ये सुनकर मुनना क्या एक हजार केजी का बकरा लोग इतना बड़ा बकरा देखने के लिए भाग रहे हैं वो क्या है मुझे भी देखना है पर अगर मैं गया तो कन्ना के सामने मेरी इज़त चली जाएगी मुझे लगता है कि कन्ना के इस पब्लिसिटी के कारण मैं अपना दुकान नहीं चला पाऊंगा मुझे दुकान बंद करना पड़ेगा और कोई चारा नहीं मुझे जाकर किसी नदी में डूप मरना होगा कहकर दुखी हो रहा था कि वहाँ से गुजर रहा एक जादूगर इसे देख कर ए मुन्ना ए क्या सारा गाउंग यहाँ पे जशन मना रहा है और तुम रो रहे हो क्या बताऊं एक वक्त था जब कन्ना मेरे दुकान में मटन के पोटली बनाता था और आज वो मेरे ही दुकान के सामने दुकान खोल कर नितने, आफर्स और स्कीम्स के साथ मेरा ही दंदा ठप कर रहा है और मैं हर रोज मक्खी मारता बैठा रहता हूँ बस इतनी सी बात तो ठेरो तुम मेरे बहुत पुराने दोस्त हो जब सारा गाउं मेरा जादू देखकर हसता था एक तुम ही थे जो मुझे प्रोचाहन देते थे तो जब तुम तकलिफ में हो मैं तुमें कैसे छोड़ सकता हूँ ये लो, ये हवा का पंप है इससे तुम अपने भेड बक्रियों में हवा भरो तो वो 100 kg तो क्या 200, 300, 500, 1000 kg का भी बन सकता है इससे तुम उससे भी बढ़िया धंदा कर सकते हो ये सुनकर मुन्ना उचल कर कुदा और मुन्ना रे थैंक्स बॉस थैंक्स अगर तुमने जैसे काव ऐसा हुआ तो मैं तुमारे ले एक मैजिक स्कूल बनवाऊंगा कहे कर उस मैजिक पंप को लेकर अपने पास रखे एक भेड को हवा भरने लगा वो भेड यूँ फूलते फूलते 500 किलो वाला भेड बन गया बस ये देखकर खुशी से उचलता हुआ मुन्ना भाई और बेनों आओ आओ सिरफ 100 किलों का भेड देखकर खुश न हो मेरे पास देखिए 500 किलों का भेड है आईए आईए आज इस भेड को काट कर आप सब को एक एक केजी मास मुफ में दूंगा ये सुनकर लोग कन्ना के दुकान को छोड़कर मुन्ना के दुकान के सामने लाइन लगाने लगे लोग रे यार उस कन्ना के दुकान में सिरफ 100 किलों का भेड है पर मुन्ना के पास 500 किलों का भेड है ऐसा भेड मैंने अपने जिंदिगी में कभी नहीं देखा लगता है इस एक भेड का मास सारे गाउं के लिए काफी होगा कहकर मुन्ना के दुकान के आगे लाइन लगाने लगे उस दिन से मुन्ना के दुकान के सामने भीड जमा होने लगी मुन्ना ने खूब पैसे कमाए वादे के मुताबिक एक मैजिक स्कूल बनाकर भी दिया उस जादुगर को ये देखकर इर्शा के मारे कन्ना अरे ये मुन्ना तो पहले मक्षी मारता था अब अचाना किसके पास इतने इतने बड़े बड़े भेड कहां से आ गए ये 100 केजी वाला भेड लाने के लिए कितने गाउं घुमना पड़ा पर मुन्ना घर से बाहर नहीं निकलता फिर भी 500 केजी के भेड़ जरूर इसके पीछे कोई राज है किसी तरह इसका पता लगाना होगा कहकर एक दिन रात को चोरी छिपे मुन्ना के दुकाय के पास जाकर देखा बस जब सब चले गए तब मुन्ना ने दर्वाजा बंद किया और अपने पास वाले जादूई पंप से भेड बक्रियों को हवा भरने लगा वे धीरे धीरे फूलने लगे ये देखकर करना अच्छा तो मुन्ना के जैंट भेड बक्री के पीछे ये राज है यानि ये सारा जादू उस मैजिक पंप का है किसी तरह उस हवा वाले पंप को चुराना होगा कहकर मुन्ना के जाने के बाद उस पंप को चुराया सबकी नजर बचा कर उसे अपने दुकान में ले जाकर वहाँ पर एक ही भेड था उसमें हवा भरने लगा वो भेड बहुत फूलने लगा लेकिन लालची कन्ना और हवा भरने लगा और कन्ना हाँ और बड़ा बनो और बड़ा बनो कल मैं उस मुन्ने से भी ज़्यादा बहुत बड़े भेड को तयार करूँगा तब सारा गाउ मेरे दुकान के बाहर लाइन लगाएगा मेरे दुकान की रौनक फिर से आ जाएगी यू हवा भरता गया तो वो भेड अचाना थाम से फट गया उस से उसका दुकान भी चूर चूर हो गया जो एक भेड था उसके भी फट जाने से और कोई चारा ना बचा तो वो सीधा मुन्ना के पास गया और मुन्ना भाया शेड के खाल में गीदर की तरह मैं तुम्हें देखकर तुम जैसा बनना चाता था मैं तुमसे आगे बढ़ना चाता था कोई जादू करके और आज मेरी नौबत ये है कि मैं सडक पर आ गया हूँ महरबानी करके मुझे अपने पास नौकरी पर रख लो बॉस कहकर हाथ जोडने लगा तो मुन्हा ने उसे नौकरी पर रख लिया और ये इमानदारी से काम करने लगा लालची चिकन वाला एक गाउ में बकासूर नाम का एक चिकन शॉप वला रहता था संजूर नाम का व्यक्ति उसे आटो में मुर्गियां लाकर सप्टाई करता था एक दिन बकासूर संजू से तुम अपने मुर्गियों को क्या खिला कर पालते हो, गर उनका पर निकाल दिया, तो उनका वजन एक किलो भी नहीं रहता, अब से मैं तुम्हें मुर्गी के हिसाब से पैसे नहीं दूँगा, उनके वजन के हिसाब से दूँगा अरे अरे रहने दो, कोई कपड़े उतार कर वजन दिखता है क्या, मैं अपने मुर्गियों को काजू बदाम खिला कर पालता हूँ, अरे इससे बड़िया मुर्गियां यहां आसपास कहीं नहीं मिलेंगे, अब तुमने ऐसी बात कही, इसलिए अब से हर मुर्गी का 50 रुपे ज्यादा देने होंगे, मर्जी हो तो लो, वरना रहने दो, कै कर चला गया, भड़ाओ भड़ाओ, अरे तुमने 50 रुपे बढ़ाये, तो मैं उससे 5000 कमाने के तरीके सोचूँगा, अरे तुम मेरे बारे में नहीं जानते, ऐसा उसने सोचा, बात में बकासूर अपने लैप किया था वो दवाईयां और सिरिंज, अगर आपने ये इंजेक्शन डाला, तो मुर्गियां 10 मिनट में 100 गुना बड़े हो जाएंगे, लेकिन उन मुर्गियों को जो खाएगा, उसका पेटदर धोना निश्चित है, अरे कोई बात नहीं, मेरे मुर्गियां बड़ी हों, बस यही काफी है, अरे उसे खाने के बाद लोगों का क्या होता है, उससे मुझे क्या लेना देना, अगले दिन संजु ने मुर्गियों का डिलिवरी किया, बकासुर ने उन में से एक मुर्गी को इंजेक्शन लगाया, 10 मिन्टों में वो मुर्गी बहुत बड़ी हो गई, ये देखकर बकासुर बहुत खुश हुआ, थोड़ी देर बाद मोटू नाम का व्यक्टी उसके दुकान पर आया, कल मेरा 25 साल गिरा है, मैं अपने दोस्तों को बहुत ग्रैंट पार्टी देने वाला हूँ, इसलिए मुझे एकदम बड़िया 25 मुर्गियां देना, अरे 25 मुर्गियों का क्या करेंगे सर, मेरे पास एफरिका से मंगाय हुआ एक जैंट मुर्गी है, वो अकेली मुर्गी 40 लोगों के लिए काफी है, आप अपने दोस्तों को घर में पार्सल भी भेच सकते हैं, इस मुर्गी का दाम केवल 5000 रुपे हैं, आप खुद ही देख मुर्गी, अरे इसे देखो तो लगता है कि ये हमें खा जाएगी, आप चिंता ना करें सर, आप एक लौरी मंगवा लीजे, यू मोटू उस मुर्गी को लौरी मिले गया, इस तरह बकासुर उन मुर्गियों को इंजेक्शन देने लगा, बड़े बड़े फंक्शनों के ल और गलती से उसे कुर्सी में रखकर चला गया, इस बात से अंजान बकासुर जाकर उस कुर्सी में बैठा, बकासुर को वो इंजेक्शन चुभी, दस मिनिट बात जब बकासुर बाहर आया, तो वो जैंक मैन में बदल गया था, वो खुद अपने आपको देखकर डर गया, ए बगवान, ए क्या, मैं इतना बड़ा हो गया, यानि थोड़ी देर पहले जो मुझे चुभी, वो इंजेक्शन थी, मैंने तो सोचा कोई पिन चुभ गया होगा, अब मेरे जिंदगी का क्या होगा बगवान, यू सोच रहा था, बकासुर को गाउं के सड़कों पर चलते दर गया, अरे डरो नहीं भीया, मुझे बहुत भूक लगी है, तुमारे होटल में आज जितना भी चिकन बिर्यानी बना हो, वो सब मुझे दे दो, मैं खाऊंगा, मैं तुम्हें प्लेट के हिसाब से पैसे दूँगा, यू बकासुर एक हांडी भर के बिर्यानी खा गया, फिर भी उसकी भूक नहीं मिटी, यू बकासुर उस गौओं के सारे होटलों में जाकर वहां पर बने चिकन बिर्यानी और मतन बिर्यानी सब खा गया, यू उसने जितने पैसे कमाये थे सब खर्च हो गया, फिर भूक मिटाने के लिए उसे अपना घर भी बेचना पड़ा, बाद में गौओं में भीक मांगने लगा, कोई उसे खाना नहीं खिलाता था, एक दिन एक जोपड़ी के पास गया, माई भूक के मारे जा निकली जा रही है, थोड़ा जा खाना हो तो खिला दो, जोपड़ी में बैठी बुड़िया, बेटे, तुम्हारे बूक मिटाने की शिक्ती बगवान ने मुझे नहीं दी है, लेकिन एक बात बताती हूँ, ध्यान से सुनना, तुमने पैसों की लालज में आकर, मुर्गियों को इंजक्शन दे कर, अपना ये हाल बना लिया है, इसलिए ध्यान से सुनो, लालज और बगवान से प्रार्दना करो, हो सकता है, फिर से तुम साधारन आदमी में बदल जाओ, अब बकासुर उस गौँ में रह नहीं पाया, वो अपने पत्नी और बेटे को लेकर उस गौँ को छोड़ कर जा रहा था, तभी उसके सामने एक साधू प्रकट हुए, मिंटु न उन्हें सब कुछ बताया और उनसे प्रार्षना की, भगवान ने इसे सही सजा दी है, लेकिन तुम लोगों को देखकर मुझे तरस आता है, इसलिए इसे फिर से साधारन विक्ति में बदलता हूँ, कहकर हाथ हिलाया, तब बकासुर एक साधारन विक्ति में बदल गया, द शिरोल नाम के गाउं में जांसी नाम की एक औरत अपने बेटे पवन के साथ एक होटल चलाती थी, उसके होटल के सामने जगन नाम का एक व्यक्ति एक मटन की दुकान चलाता था, एक दिन गाउं का सरपंच बोस मटन शॉप पर आया, क्यों जगो भाई, कैसे हो, बहुत दिन हो गए, तुम्हारे मटन को खाए हुए, तब जगन की पतनी राधा, क्यों भाईया, मेरे पती का मटन कह रहे हो, कई उनको काट कर खाने वाले तो नहीं हो न, अरे चुप रहो बहन, लोग सुनेंगे तो सोचेंगे, ये सरपंच ब तब मटन लाते हुए राधा, हाँ हाँ देता है, थैली भर भर कर देता है, वो देखो, वो सामने जो होटल चला रही है जांसी, वो हमसे ज़ादा कमाती है, अच्छा, तो तुम्हारी नजरे वहाँ टिकी है, देखो बें, उसका पती नहीं है, फिर भी अपने बेटे के सा एक छोटा सा होटल चला रही है, उपर से इस सारे गाउ में यही एक होटल है, और उसके पास खाने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं, यही तो मैं भी कह रही हूँ कि यह सिर्फ एक होटल है, लेकिन मटन शॉप गाउ में बहुत सारे हैं, इसलिए हमें वो होटल चाहि या नहीं वरना मुझे पता है उसे कैसे हासिल करना है अरे तैश में मता हो वैसे तुम कह रहे हो न कि मुझे मामूल दोगे तो समझो वो होटल तुमारा है यूँ कुछ दिनों बाद सरपंज जांसी के पास गया और देखो बेहन तुम्हें जो लीस का टाइम दिया था वो पुरा हो चुका है अब तुम्हें ये होटल खाली करना होगा पर ये क्या सरपंजी मैं तो हर मैने ठीक ठीक किराया दे रही हूँ न वो लीस के पैसे कितने है जरा बताईए मैं भर देती हूँ देखो बेहन सरकार का ये नियम है किसी एक को ही बार बार लीस में नहीं देना चाहिए इसलिए इस बार वो मटन शॉप वाले जेगन को दिया है लीस में ये सुनकर पवन मा मैं समझ गया रादा से पैसे लेकर सरपंजी ये होटल उन्हें दे दिया है हम इसे काली नहीं करेंगे जो करना हो कर लेना अरे इतने से हो और मुझे रिश्वत खोर कहते हो और कहते हो कि खाली नहीं करोगे अरे बच्चू देखते जाओ तुमसे मैं खाली कैसे कराता हूँ कहकर चला गया, उस दिन रात को अपने आद्मियों से कहकर जहांसी के होटल को आग लगा दी अपने होटल को बरबाद होते हुए देखकर जहांसी और पवन रो रहे थे कि तभी जहांसी का भाई प्रशांथ वहां पहुंचा प्रशांथ से जहांसी भाईया, सब कुछ बरबाद हो गया, जो मैनत से कमाये थी पैसे, सब कुछ राख हो गया यूँ दुखी हो रही थी दीदी, तुम चिंता ना करो, मैं तुम्हार लिए एक होटल तयार करता हूँ यूँ गाउं के बार अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक ड्रम को दो हिस्से में काटा और उनसे चूला बनाया और एक रिस्टरंट को खड़ा किया ये देख कर जहांसी रे भाया, ये तो बहुत बढ़िया है, अरे एक चूले में इल्ली दोसा बनाएंगे और दूसरे चूले में माटन चिकेन वगरा बना सकते है अब शहरों में सब ऐसा ही करते हैं दीदी, वहाँ पर लोग इसे स्ट्रीक फूड कहते हैं अब तुम्हें किसी कमीनी से डरने की ज़रूत नहीं है, ये जमीन भी तुमारी है, तुमारे नाम पर परसो ही मैंने इसे खरीदा है अब शुरू करो अपना स्ट्रीक फूड, देर किस बात की दीदी, तब सब मिलकर स्ट्रीक फूड चलाने लगे लोग दूर दराज से आकर वहाँ पर चिकन मटन सब खाने लगे एक ग्रहाक ने जांसी से, दीदी, तुमारा ये स्ट्रीट फूड का सेटप बहुत बढ़िया है एकदम धाबा स्टाइल में बड़े सिंपल बनाया है आपने, मैं आपने दोस्तों को भी यहीं भेजूँगा अच्छी बाते बैया, बहुत खुशी हुई इस तरह आसपास के गाओं में भी जांसी का स्ट्रीट फूड बहुत मशूर हो गया राधा के होटल में जगन और राधा दोनों खाली बैटे थे तब सरपंच बोस वहाँ आया और अरे ये क्या, होटल में कम से कम मक्खी भी नहीं है अरे जब तुमारी मटन की दुकान थी, तब कम से कम थोड़ा बहुत तो ठीक था, कम से कम चार मक्खियां तो मन राती थी अब तो उन्होंने मटन का बिजनस भी शुरू कर दिया है, वो भी तुमारे हाथ से गया सारे गाउवाले उस स्ट्रीट फूट के पास ही जा रहे हैं खाने के लिए अगर सब वहाँ चले गए, तो हम चुप बैठेंगे क्या, उसको भी उड़ा देंगे तब लोग जख मार कर यही आएंगे, मैंने आज रात को ही उस स्ट्रीट फूट को तबा करने का मौरत निकाला है यो उस रात को कुछ लोगों को साथ दे कर जगन, राधा और बोस स्ट्रीट फूट के पास पहुँचे वहाँ जाकर उसे आग लगाने ही वाले थे, कि वहाँ पहरा दे रहे चार खुट्ते उपर तूट पड़े तब दौड़ती हूई राधा अरे ये कुट्ते कहां से आगे, अरे कोई से मारो, मारो इसे अरे कैसे मारें? अरे ये कुत्ते यहां के चिकन और मटन खाकर इनके वफादार बन गए हैं? अब उनके खाने को बिगारने आओगे तो वो चुप रहेंगे क्या? तुमने क्या उन कुत्तों को जहान सी समझा है? जो चुप चाप रोते हुए चले जाएंगे? अब यदि हम यहां से ना भागें तो यह हमें काट कर बोटी बोटी नोज डालेंगे? तब उनकुत्तों ने इने काट कर उन्हें वहां से भगा दिया? बस तब से इन्हों ने स्ट्रीट फूट की ओर नजर उठा कर भी नहीं देखा स्ट्रीट फूट का बिजनस खुब अच्छी तरह चलने लगा